आपको उतारना है, लेकिन जैसे हम बोल रहे हैं कि कांग्रेस के चांसेस इसलिए भी कम हो रहे हैं क्योंकि एक फैक्शनलिज्म है। कोई बोलता है सिद्धू कैंप है, कोई बोलता है जाखड़ कैंप है, कोई बोलता है चन्नी कैंप है, तो ये हाँ, तो कांग्रेस इतना डिवाइडेड क्यों है?
आजकल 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 कुछ लाखों में सर्वे हो जाते हैं। ये बकवास पहले भी चलती हुई थी। पिछली इलेक्शन में कहते थे Kejriwal सौ सीट जीतेगा, कुकड़ी के पंखों की तरह बिखर गया था झाड़ू, समझे नहीं? तो ये बातें आप छोड़िए पंजाब के लोगों पे, आपको पता लग जाएगा कि स्ट्रक्चरली कांग्रेस कितनी तगड़ी है। डिफरेंस कोई नहीं है, क्रिएट किए जाते हैं, बात का बतंगड़ बनाया जाता है। लेकिन इतना याद रखिएगा कि कांग्रेस पिछली बार अठहत्तर सीटें जीती थी, उसके बाद आठ एमपी की सीटें जीती थी, सारी म्युनिसिपल इलेक्शन हमने स्वीप किए हैं। कांग्रेस ईंट उठाओ नीचे कांग्रेस ही है और ईंट के ऊपर भी कांग्रेस ही है, इतनी तगड़ी है पंजाब में। इसलिए कांग्रेस को लाइटली मत लेना, हम किसी और को लाइटली नहीं लेते। Kejriwal साहब को जिनकी आप बात कर रहे हैं, इससे बड़ा बनावटी आदमी, मुखौटा लगा के घूमता मैस्करेडर आपने देखा है? पहली बात नंबर एक, जब navjot Singh Sidhu सैंड माइनिंग की बात करता था, जब ड्रग्स की लड़ाई लड़ता था, तब Kejriwal साहब बिक्रम मजीठिया के थूक के चाट के माफी मांगते थे। I have release that letter. देखा है आपने वो वो चिट्ठी देखी है आपने?
बिल्कुल देखा, बिल्कुल देखिए।
साढ़े चार साल बाद ये शख्स यहां आता है। दिल्ली में क्या किया है? क्या दिल्ली में एक हजार रुपया दिया है महिलाओं को? क्या कोई कैबिनेट में इनके महिला है? क्या एक भी पंजाबी इनकी कैबिनेट में है? क्या इन्होंने तीन जो खेती कानून थे सबसे पहले नोटिफाई नहीं किए? आज भी नोटिफाइड है। मुझे ये बताएं कि आठ लाख नौकरी कही चार सौ चालीस दी, आज भी यहां कहते हैं टीचर पक्के कर देंगे, बाईस हजार टीचर इनके घर के बाहर बैठा था, मैं उसके बीच में जाके बैठा हूं, मैं बैठा हूं, और वो वो ये कहते हैं कि हमें बंधुआ मजदूर बना रखा है, पंद्रह दिन के कॉन्ट्रैक्ट पे हमें रख रखा है, और छह हजार वैकेंसी थी जब ये आए थे दो हजार चौदह में, आज बाईस हजार वैकेंसी है।
आप गए, आप विरोध प्रदर्शन के लिए गए थे।
तो ये किस चीज की बात करता है? ये हमारी पराली की बात करता है, हमारी पोल्यूशन की बात करता है। अरे पैंतालीस लाख सवारी थी सीएनजी की बसों में, शीला जी छोड़ के गई थी जब, आज पच्चीस लाख है। साढ़े तीन फेज कंप्लीट करके गई थी मेट्रो के, चार नहीं कंप्लीट कर सका। दो से बाईस ग्रीन कवर किया उन्होंने, ये तेईस नहीं कर सके। तो ये तो सरप्लस स्टेट दूसरे दो हज़ार दो में इनको मिल गया था। पंजाब पे पांच लाख करोड़ का कर्जा है। इन्होंने क्या बिजली की बात करते हैं, जो इन्होंने क्या दिया है किसी किसान को? एक मिनट, चार खेत हैं दिल्ली में, चार खेत, यहां पचास परसेंट पॉपुलेशन किसानों की है। ये कहते हैं हम बिजली देते हैं सब्सिडी, दो हजार करोड़ की सब्सिडी देते हैं। पंजाब पहला सूबा है जो पंद्रह हजार करोड़ की सब्सिडी देता है। ये तेरह रुपए बिजली देते हैं, हम नौ रुपए देते हैं, और छह में इनका ये मुद्दा भी हमने छीन लिया है। आज अगर औरतों की बात करें, जो एजेंडा हमने दिया है औरतों का, उनको सेल्फ रिलायंट बनाने के लिए किया है, उनको सम्मान देने के लिए किया है, एक इंसेंटिव देने के लिए किया है, एक एक आधी आबादी को पूरा हक देने के लिए किया है, उन्हें एंटरप्रेन्योर बनाने के लिए, उनके पैरों पे खड़ा करने के लिए, उन्हें सम्मान देने के लिए खड़ा खड़ा किया है ये एजेंडा। क्या किया ये लॉलीपॉप देके?
देखिए, आम आदमी की भी एक लड़ाई है Kejriwal और चन्नी के बीच में। आप हमेशा से खास रहे हैं, एक क्रिकेटर रहे हैं, शाइनिंग स्टार रहे हैं, कमेंटेटर रहे हैं और पॉलिटिशियन रहे हैं, हमेशा लाइमलाइट में रहे हैं। तो आप जब लोगों के बीच में जाते हैं, किस और ये एक पर्सनल एस्पेक्ट भी है इसमें, क्योंकि आप एक स्टार रहे हैं।
मैं वचनबद्धता लेके जाता हूं। मैंने आज तक प्रॉमिस नहीं किए, मैंने आज तक कस्में नहीं खाई। मैं गुरु गोबिंद सिंह का सिख हूं, वचनबद्धता पे खड़ा रहता हूं। जो जबान से निकालता हूं उससे पीछे नहीं हटता। अगर मैंने कहा कि मैं अमृतसर से ही इलेक्शन लड़ूंगा तो छह के छह इलेक्शन अमृतसर में ही लड़े और जीते, लोगों ने जिताए। क्यों? क्योंकि लोगों की विश्वसनीयता कभी नहीं टूटी। फिर जब बादल।